दादी, बस्तर से दिल्ली जाना चाहा रहे हैं आप सागत मैंने आपके किया है हमारा इंटर्व एसा ही रहता है बस्तर से दिल्ली दादी की जाना चाहते हैं नहीं जाना चाहते हैं लोक सभा सांग सांग तू ही नागिए थी ने पर जाए नंद को रेसा एक मेशान जी नहीं लेकर, एक कोशन पर वारल हो रह रहा है, वारल वीडियो कवास की लखमा का रहा है, जिसमें कवास की लखमा एक पथरकार के साथ अवध्रता करते हैं, और कहते हैं कि तुम नियूज वाले नहीं हो, यहां से चले जाओ असलमें ये पत्रकार तेज साहू हैं जो कि दलोग मीडिया के हैं वो अपने चुनावी यात्रा के दर्मियान बस्तर दोरे पर थे और कवासी लक्मा को भी कॉंग्रेस ने बस्तर से अपना उमीदवार बनाया है जब तेज साहू कवासी लक्मा के पास पहुंचते हैं कहते हैं कि आपका एक इंटर्वी हो जाए जिसके बाद कवासी लक्मा और तेज साहू कुर्सी पर बैठ जाते हैं जब पत्रकार पहला ही सवाल करता है कि आप बस्तर जीतने के बाद दिल्ली जाएंगे तो कवासिल लक्मा कहते हैं कि नहीं मैं दिल्ली नहीं जा रहा है जिसके बाद कहते हैं कि तुम नियूज वाले नहीं हो तुम चले ज़ो यहां से ज़ो कवासिय लक्मा अपने बिवादित बयानों की वज़ से ही जाने जाते हैं लगातार वो बिवादित बयान देते रहते हैं इसी लोग सबाचुनाओ के दर्मियानी उनके पर दो F.I.R. भी हो चुका है एक F.I.R. इस वज़ा से कि वो एक जनसबा को सम्मोधित कर रहे थे और कहते हैं गाओं मालों से कि अगर पुलिस तुमारे गाओं में आये तो तीर दनुस लेके उनको भगा दो और तीर तारीक को राउल गांदी की बस्तर में एक जनसबा थी जिस दर्मियान पियम मोधि को लेकर भी कवास की लक्मा खुब बुरा बला बोलते हैं जिसके बाद उनके उपर एक और F.I.R. हो चुका है चुनाव परचार के दर्मियानी दो F.I.R. और फिर पत्रकार के साथ अबादिरता सोचिये कवास की लक्मा का आच्रड कैसा है लोकतंदर के चौत्या अस्तंब अगर उनसे कोई सवाल पूछता है तो वो भड़क जाते हैं अगर वही सवाल pre-scripted रहता पहले से उनको पता रहता कि क्या का सवाल पूछेगा पत्रकार तब वो खुस हो जाते हैं लेकिन पत्रकार ऐसा नहीं है कि आपके अनुसार चलेगा उसको जो मनाएगा जो मर्जी होगी वो पूछेगा एक जिम्यदारी है आपके उपर आप अगर जनता का प्रतिनिद्द्ट कर रहे हैं तो आपकी जवाब देही बनती है पत्रकार लगातार आपसे सवाल पूचता रहेगा लेकिन ये आपको सोचना पड़ेगा कि आप किस तरीके से पत्रकार के साथ ब्यवहार कर रहे हैं कवास की लख्मा जो की कॉंग्रेस की सासनकाल में मंतरी भी थे फिलाल वो विदायक भी हैं और कॉंग्रेस ने उनको लोगसभा का प्रत्यासी भी बनाया है लेकिन जो उनका आच्रड है जो उनका बेवहार है वो सब के सामने है किस तरीके से एक पत्रकार को जलील करते है और पत्रकार को भगा देते है कही न कहीं ये जनता देख रही है और जनता इसका जवाब देगे कि आपकी इस तरीके से लोगों के साथ बेवहार कर रहे हैं अगर आप एक पत्रकार के साथ आपका बेवहार ऐसा है तो आपका जनता जनारदन के साथ कैसा बेवहार होगा वो सब को पता है कवासी लगमा का ये दिरुबेवार पत्रकार के साथ कहीं न कहीं निंदनी है आप क्या सोचते हैं कमेंट सेक्षन के माध्यम से जरूर बताईएगा